So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में बात होंगी NIFTY 50, BANKNIFTY के कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में। साथ ही हम बात करेंगे IOC। बिल्कुल IOC में एक बड़ी खबर आई है, तो क्या खबर है और हम देखेंगे। TATA MOTORS में एक अच्छा जंप हमें कल देखने को मिल सकता है। सो गाइस, यहाँ पर NIFTY की अगर बात करें तो NIFTY पिचासी पॉइंट नीचे गिरा था और यहाँ पर अभी भी माहौल ऐसा है कि ये गिर सकता है। सो गाइस, यहाँ पर अगर देखें वन वीक के टाइम फ्रेम पर अगर बात की जाए तो यहाँ पर NIFTY50 में एक यहाँ पर सपोर्ट था, यहाँ पर सपोर्ट था। फिर गाइस यहाँ पर अगर देखें तो कहीं ना कहीं एक double, uh, top type pattern create हो रहा है। और यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक में हम यहाँ पर ट्रेड लाइन भी बना दें तो एक राइजिंग वेज पैटर्न क्रिएट हो रहा है। अगर यहाँ पर अगर देखा जाए तो ऑलरेडी यहाँ पर ब्रेकडाउन आ गया है, इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को यहाँ पर ये ब्रेक कर रहा है। तो गाइस कल यहाँ पर देखना होगा न्यू ईयर की रैली आती है या फिर यहाँ से नीचे की ओर आता है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें वन वीक के टाइम फ्रेम पर तो बिल्कुल नेगेटिव पैटर्न्स है, यहाँ से एक फॉल हमें देखने को मिल सकता है। यहाँ पर बिल्कुल गाइस यहाँ पर एक गिरावट हमें देखने को मिल सकती है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर बात कर लेते हैं हम पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर, तो कल इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। इन इम्पोर्टेंट और यहाँ पर जो लेवल्स है यहाँ पे आपको थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा। तो गाइज़ यहाँ पर अगर देखें तो ये है हंड्रेड पॉइंट के अराउंड, यहाँ पर अठारह हज़ार सौ रुपये के, अठारह हज़ार सौ यहाँ पर है, अठारह हज़ार एक सौ के अराउंड का ये लेवल है। फिर ये लेवल है अठारह हज़ार का और ये लेवल है कितना, सत्रह हज़ार आठ सौ का। तो ये इंपॉर्टेंट लेवल है। तो गाइज़ अगर यहाँ पर अगर देखें सपोर्ट है NIFTY में, फिर एक सपोर्ट है, फिर एक सपोर्ट है, बट यहाँ पर जो ये सपोर्ट है ये नेगेटिव में भी यहाँ पर कन्वर्ट हो सकता है। कल अगर हल्की सी भी यहाँ पर अगर फ्लैट भी ओपन होता है तो ये यहाँ से थोड़ी बहुत हल्की सी बढ़त देखने को मिलेगी, बट यहाँ पर हमें ऊपर की ओर तभी पॉस-, यहाँ पर पॉजिटिव रहना है जब ये अठारह दो सौ का यहाँ पर लेवल ब्रेक करे। अठारह दो सौ का लेवल ब्रेक करता है तभी आपको पॉजिटिव रहना है। और गाइस अगर ये नीचे की ओर अठारह एक सौ का लेवल अगर नीचे की ओर ब्रेक कर देता है तो बिल्कुल यहाँ पर ये नीचे की ओर आएगा। अठारह हज़ार के अराउंड का यहाँ पर फर्स्ट टारगेट आपका होना चाहिए, यहाँ पर फर्स्ट टारगेट आपका होना चाहिए। और दूसरा अगर है वो है सत्रह, अ, सत्रह आठ सौ के अराउंड का, तो यहाँ पर एक गिरावट भी आ सकती है। सो गाइस यहाँ पर अगर देखें, अब बात करेंगे BANKNIFTY की। BANKNIFTY में अगर देखा जाए तो एक पॉजिटिव, अ, पैटर्न है, यहाँ पर हम इसे फॉलिंग फ्लैग टाइप पैटर्न कह सकते हैं, इसे एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न कह सकते हैं। सो गाइस यहाँ पर ऊपर की ओर ब्रेकआउट मिलता है तो बिल्कुल यहाँ पर तिरतालीस चार सौ तक ये जाने की कोशिश करेगा। एक चार सौ पॉइंट की रैली हमें देखने को मिल सकती है। बट अगर वही अगर देखें तो नीचे की ओर अगर आता है तो एक दिक्कत यहाँ पर हमें हो सकती है। नीचे की ओर अगर आता है तो ये इस इंपॉर्टेंट लेवल को इसे ब्रेक करना होगा, क्योंकि यहाँ से भी अगर आप देखोगे रिजेक्शंस थे, यहीं पे सपोर्ट लेके आया तो ये ऊपर जाएगा, या फिर इस लेवल को अगर ब्रेक करता है तो बयालीस छः सौ तक भी ये आ सकता है।
तो यहाँ पर इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। बढ़ते आगे, वही BANKNIFTY में आप, आप देखोगे तो एक इंपॉर्टेंट लेवल है, तो बिल्कुल यहाँ पर सपोर्ट था, यहाँ पर सपोर्ट था। ये सपोर्ट अगर ब्रेक होता है, थर्टी मिनट के चार्ट पेपर में बात कर रहा हूँ, तो बिल्कुल एक फॉल क्रिएट हो सकता है, जैसे मैंने बताया। तो यहाँ पर गिरावट के आसार है, इकतालीस छः सौ तक के लेवल भी हमें दिखाई दे रहे हैं नीचे की ओर, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है गाइस। सो गाइस यहाँ पर अगर देखें IOC में काफ़ी बड़ी खबर सामने आ रही है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड यहाँ पर अगर देखें seventy six point fifty five rupees के अराउंड यहाँ पर क्लोजिंग दी थी लास्ट ट्रेडिंग सीजन। एक रुपये अस्सी पैसे तक की एक अच्छी बढ़त बता चुका है two point forty one percent के हिसाब से। अब बात करेंगे न्यूज़ की, तो यहाँ पर अगर देखें Assam on Sunday added hundred new compressed natural gas run buses. तो गाइज यहाँ पर आ, देखा जाए असम गवर्नमेंट ने यहाँ पर सौ से भी ज़्यादा कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस यानी सीएनजी को यहाँ पर इन्होंने ऐड किया है यहाँ पर बसों के लिए। तो एक काफ़ी बड़ी बात, काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। और ये ऑर्डर था IOC को दिया गया था। तो गाइस यहाँ पर IOC में ये जो बड़ा ऑर्डर है हंड्रेड सीएनजी, जो यहाँ पर गैस हंड्रेड से भी ज़्यादा जो यहाँ पर सीएनजी को अक्वायर किया है उन्होंने बिल्कुल रन करने के लिए, बसेस को चलाने के लिए, तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। तो इसका इम्पैक्ट पड़ेगा स्टॉक के ऊपर, बिल्कुल ये शेयर बढ़ सकता है। बात करेंगे टाटा मोटर्स लिमिटेड की। सो गाइस tata motors limited में भी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है। तीन सौ अट्ठासी रुपये के अराउंड क्लोजिंग हमें मिली है। दो रुपये दस पैसे तक की बढ़त देखने को मिली थी ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी फोर परसेंट के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखें domestic passenger vehicles sales rise, तो गाइस यहाँ पर जो डो, डोमेस्टिक पैसेंजर व्हीकल्स थे उनकी जो सेल्स है उसमें हमें बढ़ोतरी हमें देखने को मिली है और ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ आई है गाइस सामने। और वही अगर देखें इसका इम्पैक्ट स्टॉक के ऊपर भी पड़ेगा। यहाँ पर अगर देखें रिकॉर्ड यहाँ पर बढ़त देखने को मिली, रिकॉर्ड बढ़त हमें देखने को मिली है यहाँ पर लगभग सैंतालीस, सैंतीस पॉइंट तिरानवे लाख यूनिट्स यहाँ पर बेची गई है 2022 में। तो गाइस बिल्कुल काफ़ी बड़ी न्यूज़ है और बिल्कुल यहाँ पर 23% पैसेंजर व्हीकल्स को यहाँ पर बेचा गया। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर टाटा मोटर्स में भी एक लमसम बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें कर चुके हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.